मेरी वीडियो डायरेक्ट पाने के लिए सब्सक्राइब ऑप्शन पर क्लिक करें और मेरे साथ अपडेट रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका मेरे चैनल पे। दोस्तों, आप लोगों ने जो मेरे पिछले वीडियो की बातें सुनकर या मेरे जो निवेदन करने पर आपने जो मेरे सवालों का जवाब दिया या मतलब आपने जो मुझे मेरे वीडियो देखने के बाद में कमेंट्स किए, उसके लिए मैं सबसे पहले तो आपको तहे दिल से देना चाहता हूँ थैंक्स। क्योंकि दोस्तों, आपके कमेंट्स पढ़ने के बाद ही मुझे बहुत एनर्जी मिलती है कि मैं इस सेशन में या नए सेशन में या कोई नया टॉपिक आप लोगों के लिए ढूंढ कर इसमें वीडियो अपलोड करूं और उसका एक बहुत अच्छा वीडियो आप लोगों के लिए मैं दे सकूं। तो दोस्तों, उसी कड़ी के अंदर आज मैं शुरू कर रहा हूं संतान रेखा। क्या दोस्तों ये संतान रेखा होती है और कहाँ होती है, आज इसके बारे में आपको पूरी जानकारी स्पष्ट हो जाएगी। बचपन से हम देखते आ रहे हैं कि इसके बारे में कई बार हमको हल्का फुल्का पता होता है, लेकिन कहाँ होती है, कितनी होती है, कैसे होती है, बहुत सारी जानकारी आज आपको मैं पूर्ण रूप से यहाँ पर दे दूंगा। तो दोस्तों, एक बार उससे पहले मैं मेरे जो नए मेहमान, मेरे जो नए लोग या यूट्यूब पे जो आज पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं, उनका तहे दिल से स्वागत करते हुए निवेदन करना चाहूँगा कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बगैर इस चैनल से ना जाएं और कमेंट और लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों, कहाँ होती है वो रेखा, उसके बारे में मैं भी बताता हूँ आपको। उसके पहले हम हमारा हाथ ड्रॉ कर लेते हैं। तो लीजिए, मैंने हाथ ड्रॉ कर लिया है और अब मैं बना देता हूँ इसके अंदर हमारे हाथों की मुख्य मुख्य रेखाएं। ये हमारी जीवन रेखा, लाइफ लाइन, ये हमारी यहाँ से मस्तिष्क रेखा निकलती हुई और ये आपकी हार्ट लाइन, इस तरह से ये माइंड लाइन। दोस्तों, हमें जिस एरिया की आज बात करनी है वो वाला एरिया आता है बुद्ध पर्वत। ये बुद्ध पर्वत के यहाँ पर ही इसके बारे में पूरी जानकारी होगी। और देखो, बुद्ध पर्वत होता है दोस्तों ये वाला, इस वाले पोर्शन की आज हम बात करेंगे। मुख्य रूप से मैं आपको बता दूं, बुद्ध पर्वत के ऊपर आपको कहाँ और क्या देखने वाली चीज है। जैसे ही आप अपना हाथ इस प्रकार रखेंगे, मुझे पिछली बार वीडियो के अंदर किसी सज्जन ने कमेंट कहा, मैं कहा था कि सर आप अपना हाथ से ही डायग्राम करके आप प्लीज हमें बताया करें, थोड़ा हमको अच्छे समझ में आएगा। तो दोस्तों, आज मैं पूरी बात आपको मेरे हाथ से ही समझाऊंगा कि आपको एक्चुअल में देखना कहाँ है। तो दोस्तों, यहाँ आप देखेंगे आपके इस प्रकार की रेखाएं यहाँ पर कहीं निकली होगी, किसी के दो हो सकती है, किसी के तीन हो सकती है, किसी के चार हो सकती है, किसी के एक हो सकती है। तो ये एक दो तीन चार इस तरह से रेखाएं हो सकती है। लेकिन आज हम जिस जगह की बात कर रहे हैं दोस्तों, वो जगह होगी आपको इस प्रकार से देखनी है। या आपने हाथ इस तरह से रखा, थोड़ा सा हाथ को और इस तरह से घुमा लीजिए।
आप समझ पा रहे हैं मेरी बात को? ये आपने हाथ लिया, थोड़ा सा और इस तरह से घुमा लीजिए और ये वाला जो पोर्शन बच रहा है, जिसको मैं ये बोलूं, न तो हथेली आपकी सीधी होगी, ये सीधी हथेली, उल्टी हथेली, ये दोनों तरह से नहीं, इसके बीच में जो हथेली होती है उसमें आपको, यानी जो हथेली की कोर होती है वहां आपको ये रेखाएं नजर आएगी। दोस्तों मैं फिर बताना चाहूंगा आपको, ये वाला जो पोर्शन है आपकी, जिसको हम किनौर कह सकते हैं, ये कोर या किनौर इसको इस प्रकार से बोल सकते हैं। तो इस किनौर पर आपको इन रेखाओं का अध्ययन करना है, बहुत आसानी से नजर आ जाएगी। हालांकि बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं बता दूं आपको इसके अंदर कि ये रेखाएं बहुत सूक्ष्म होती है, हो सकता है कम जिनकी नजर हो उनको एक बार में दिखाई ना दे, तो उसके लिए माइक्रोस्कोप या लेंस का उपयोग किया जा सकता है। लेंस इसके लिए सबसे बेस्ट साधन है। तो आपको ये देखना है कि यहाँ किस जगह, इस जगह पर, यानी अगर मैं बात करूं आपकी, ये तीन पोर होते हैं हमारे उंगलियों पर, एक, दो और ये तीन पोर इस तरह से आपकी उंगलियों के होंगे। तो दोस्तों इन्हीं जगह की आज मैं बात करूंगा आपको, इसी पोर्शन की मैं बात करूंगा। ये ही इसी एरिया से आपको पता चलेगा कि आखिर वो कौन सी बात है, कितनी लाइनें वो है, जिससे आपको पता चल सके कि कितनी संतान इस इंसान के होने की उम्मीद है। तो आपको ये देखना है कि इस जगह पे आपकी कितनी रेखाएं हैं। तो ये जो रेखाएं हैं दोस्तों, ये ही सबसे बड़ा इसका फैक्ट है, सबसे बड़ी बात यही है कि इसी चीज से आज आपको पता चलने वाला है कि यस, कितने बच्चे, कितने लड़के, कितनी लड़कियां यहाँ होने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। तो दोस्तों ये जानकारी उम्मीद है कि आपको क्लियर हो गई होगी कि इन रेखाओं से ही आपका पता चल सकता है कि कितने बच्चे होंगे। इंपॉर्टेंट बात बता दूं मैं आपको, गहरी रेखाएं अगर है तो दोस्तों वो लड़के की रेखाएं होंगी, और अगर दूसरी बात है, अगर हल्की रेखाएं हैं, आपको दिख रहा है अपेक्षाकृत, तो वो लड़की की रेखाएं होंगी। हालांकि मैं पूरा दावा नहीं करता इस बात का कि ये सच होगा, लेकिन ज्योतिषी अनुमान से 80 से 90 परसेंट तक केसेस में ये चीजें सही पाई गई है। बाकी अपवाद सब जगह पे होता है, तो आप अपवाद को जरा थोड़ा सा चेक कर लें, क्योंकि इन चीजों का जितना गहन अध्ययन किया जाए उतना ही अच्छा है। और इसके साथ में किसी चीज को मिलाने की अगर जरूरत पड़ती है, लाइक कुंडली है और है, तो वो एक अलग चीज है, लेकिन एक मोटा मोटा जो अनुमान है वो आपके यहाँ कितनी रेखाएं हैं उससे पता चल जाएगा। यदि रेखाएं नहीं है तो संतान नहीं होने के भी योग बनते हैं या बहुत देरी से संतान होने की संभावना है। तो दोस्तों ये था मेरा आज का टॉपिक। इससे रिलेटेड आपके कोई सवाल हो आप जरूर कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में जाके। तो मिलते हैं किसी अच्छे टॉपिक के साथ में, साथ ही सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you very much.